उमिक्रोन वेरियंट कहां से आया है? इसका जन्म कहां हुआ है? और इसके उत्पत्ती के लिए क्या सचमुच चुहे जिम्यदार हैं? वेग्यानिकों को इस विशे में क्या जानकारी मिली है? आज के वीडियो में हम इन सवालों के जवाब विस्ता से देने जा रहे हैं, तो आईए शुरू करते हैं उमिक्रोन की उत्पत्ती को लेकर सबसे ताकतवा थियोरी जो चल रही है, उसके मताबिक कमजोर इम्यून सिस्टम वाले इंसान को कुरोना के किसी वेरियंट ने संक्रमित किया होगा उसके बाद उसे उसी दोरान किसी तरह के क्रोनिक इंफेक्शन भी हुआ होगा, जिसकी वज़ा से कुरोना वारस शरीर में घर बना कर बैट किया दिरे-दिरे अपना रूप बदलता रहा, यानि म्यूटेट होता रहा उसने इतना जदा म्यूटेशन कर लिया कि वह भैयानक ओमिक्रोन वेरियंट बनकर सामने आ गया है इस बीच एक और थियोरी आई है, कि ओमिक्रोन वेरियंट चुछो से आया है वेग्यानिकों का कहना है कि आखतरनाक और संक्रामक वेरियंट नॉन हुमन एनिमल स्पीसीज से आया है संभौता रोडेंट यानी चूहों से स्टेक नाम के मीडिया संस्थान ये खबर प्रकाशित की है कि ओमेक्रोन की ओरिजिन तब हुई होगी जब किसी चूहे को पिछले साल के मध्य में कुरोना का संक्रमड हुआ होगा कई जीवों में म्यूटेशन करने के बाद कुरोना वारस के इस नए बदले हुए वैरियंट ने इंसानों को संक्रमित किया होगा इस पुरी प्रक्रिया को रिवर्स जिनोसिस कहते है जिनोसिस मतलब जानवरों से इंसानों में आने वाली बीमारी जबकि इंसानों से जानवरों में वायरस का जाना, वहाँ फिल से अपना रूप बदलना, यानि म्यूटेट करना और उसके बाद वापस इंसानों को संखरमित करना इसे रिवर्स जूनेसिस कहते हैं बरलिन के चैरिक यूनिवरसिटी हॉस्पिटल के वायरोलोजिस्ट क्रिश्चन ड्रोस्टेन इन दोनों ठियोरी से इंकार करते हैं वो कहते हैं कि ओमिक्रोन सबसे पहले कमजोर वायरल सर्विलांस वाली आबादी में आया होगा वही पर वेक्सित हुआ होगा और संक्रमण फैला रहा होगा लेकिन किसी की नजर इस वेरियंट पर नहीं पड़ी क्रिश्चन ड्रोस्टेन को लगता है कि ये वारस दक्षण अफरिका में पैदा ही नहीं हुआ क्योंकि वहाँ पर बहुत ज़ादा मात्रा में जिनोम सिक्वेंसिंग चल रही थी लेकिन या सर्दियों के मौसम में दक्षण अफरिका के किसी दूरस्त दक्षणी इलाके में विक्सित हुआ होगा दूसरी तरफ कई एक्सपर्ट ये भी कहते हैं कि ओमिक्रोन वेरियंट कई वेरियंट्स के म्यूटेशन के बाद बना है इसमें खुद 30 से ज़ादा म्यूटेशन हुए है इसलिए पूरी तरह से संभाव है कि या रिवर्स जूनेसिस की प्रक्रिया से उकर गुजरा होगा उस थियोरीज ये भी कह रही हैं कि किसी कमजोर प्रतिरोधक शमता वाले इंसान में कोरोना वारस ने खुद को म्यूटेट करके ओमिक्रोन के रूप में उबहा हो उमिक्रोन वेरियंट में चूहे को संक्रमित करने वाली जीन है ये बात तो पुखता हो गई है लेकिन जितना म्यूटेशन इस वेरियंट में देखने को मिला है उतना म्यूटेशन कोरोना वारस के किसी अन्य वेरियंट में अब तक नहीं देखा गया है इसलिए विग्यानिक इसे इस नजरिये से भी देख रहे हैं कि ये चूहों में विक्सित हुआ हो